दिवाली पर किसी दूसरे व्यक्ति को भूल कर भी ना दे ये चीजे, वरना घर में हो जाएगा अलक्ष्मी का वास। दोस्तों आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं दिवाली का पावन पर्व भारत और दुनिया भर में मनाए जाने वाले सबसे महत्वकूर्ण क्योहारों में से एक है, यह क्योहार रोश्नी, खुशी और समरिध्धी का प्रतीक है, दिवाली का महत्व केवल एक धार्मिक उत्सव तक सीमित नहीं है, यह जीवन के अंधकार से प्रकाश की ओर जाने की प्रेणा देता है, इस दिन लोग अपने घरों को दीपों और रंग बिरंगी रोश्नी से सजाते हैं, दिवाली के पीछे कई धार्मिक और सांस्कृतिक कहानिया हैं, जो इस दिन के म महत्व को और भी बढ़ाती हैं, यह त्योहार न केवल भगवान राम के अयोध्या लोटने की खुशी मनाता है, बलकि मा लक्षमी के आगमन और समरिधी की कामना का भी प्रतीक है, इस दिन को लोग एक दूसरे के प्रती प्रेमभाव और समर्पन भाव रखते हैं, दीपा प्रवली का त्योहार कार्तिक मास की अमावस्या तिथी को मनाया जाता है, प्रदोश काल के बाद दीपावली की पूजा की जाती है, पंचाम के अनुसार इस साल अमावस्या तिथी 31 अक्टूबर को दोपहर के बाद 3 बचकर 52 मिनट पर शुरू होकर 1 नवंबर को शाम 6 ब प्रदोश का तिथी विद्यमान रहेगी, इसलिए 31 अक्टूबर की रात को दीपावली मनाना तर्क संगत होगा, 31 अक्टूबर को रात में ही लक्ष्मी पूजन, काली पूजन और निशीत काल में पूजा की जाएगी, मध्यरात्री की पूजा भी 31 अक्टूबर की रात को करना सर्वमान्य होगा जबकि अमावस्या से जुडेदान उन्य के कर्म और पित्री कर्म आदी एक नवंबर को सुभा के वक्त करना शुब होगा दिवाली लक्षमी पूजन शुब मुहूर्थ के बारे में बात करें तो 31 अक्टूबर को प्रदोश कल शाम पांच बचकर 36 मि नहीं व्रिशब लगन शाम 6 बचकर 25 मिनट से लेकर रात को 8 बचकर 20 मिनट तक रहेगा ऐसे में ग्रिहस्थ लोग इस समय के दौरान लक्षमी पूजन करें ऐसा करना आपके लिए शुब साबित होगा वही लक्षमी पूजन के निशीत काल मुहूर्थ की बात करें तो तं क्रियाओं के लिए निशीत काल में पूजा करना ज्यादा लाबकारी माना जाता है 31 अक्टूबर को निशीत काल में पूजा करने के लिए शुब मुहूर्थ रात 11 बचकर 49 मिनट से लेकर 12 बचकर 31 मिनट तक रहेगा स्थिर लगन और प्रदोश काल में लक्षमी पूजन का महत्व मा लक्षमी का प्रादुर्भाव प्रदोश काल में हुआ था और स्थिर लगन में मा लक्षमी की पूजन करने से महालक्षमी स्थिर रहती हैं ऐसे में दिवाली पर प्रदोश काल में पढ़ने वाले व्रिशब लगन में ही महालक्ष्मी और भगवान गणेश का पूजन करना अती उत्तम रहेगा हिंदू पंचान के अनुसार 31 अक्तूबर को व्रिशब लगन शाम को 6 बचकर 25 मिनट से लेकर रातरी 8 बचकर 20 मिनट तक रहेगा साथ ही इस समय प्रदोश काल भी मिल जाएगा प्रदोश काल, व्रिशब लगन और चौगरियां का ध्यान रखते हुए लक्ष्मी पूजन के लिए 31 अक्तूबर की शाम को 6 बचकर 25 मिनट से लेकर 7 बचकर 13 मिनट के बीच का समय सर्वोत्तम रहेगा कुल मिलाकर 48 मिनट का यह मुहूर्ट लक्ष्मी पूजन के लिए सर्वश्रिष्ट रहेगा इसके अलावा दोस्तों आप सभी को बता दें कि दिवाली रोशनी का पर्व नहीं है बलकि खुशियां बांटने का पर्व भी है दिवाली पर खुशियां बांटने का एक तरीका है अपने प्रियजनों को उफार देना दिवाली के लिए अगर आप भी अपने प्रियजनों को उफार देना चाहते हैं तो वास्तु शास्त्र के अनुसार आपको कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए जैसे कुछ चीजें ऐसी होती हैं, जिन्हें उफार में देने से बचना चाहिए. आप अगर इन चीजों को उफार में देते हैं, तो आपके जीवन की सुखसमरिधी पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ता है. साथ ही माता लक्षमी भी आपसे नाराज हो जाती है, और अधिक तंगी जैसी समस्या समस्या का भी सामना करना पड़ सकता है. इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताऊंगा कि दिवाली पर कौन सी चीजें किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं देनी चाहिए. लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि माता लक्षमी जी और भगवान गणेश महाराज का आशिरवाद आ. पर और आपके परिवार पर सदैव बना रहे तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय लक्षमी माता जय गणेश महाराज लिखकर अपनी हाजरी जरूर लगाएं. तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि दिवाली पर कौन सी वस्तुएं किसी दूसरे व्यक्ति को उपहार में नहीं देनी चाहिए. नमबर एक, घड़ी. दिवाली पर घड़ियां गिफ्ट में दी जाती हैं, लेकिन वस्तुशास्त्र के अनुसार घड़ियां समय से जुड़ी हुई हैं, और गती से भागता हुआ समय दिखाता है कि जीवन कम हो रहा है. इसलिए आपको किसी को भी गिफ्ट में घड़िया नहीं देनी चाहिए. नमबर दो, रुमाल तॉलिया. वस्तुशास्त्र के अनुसार आपको दिवाली पर किसी को भी रुमाल या तॉलिया गिफ्ट में नहीं देना चाहिए. किसी को भी रुमाल या तॉलिया गिफ्ट में देने से रिष्टों में दरार आ जाती है और जिस कल के समय के अनुसार परफ्यूम को सबसे आसान और सस्ता तरीका समझ कर लोगों को गिफ्ट कर दिया जाता है, लेकिन परफ्यूम बजट के हिसाब से सही हो सकता है, लेकिन वास्तु शास्त्र के अनुसार से कृत्रिन सुंगध वाले परफ्यूम आर्थिक खुशाली के नहीं करनी चाहिए, इस समय में नीनबू, आचार आदी चीजों की खरीदारी नहीं करनी चाहिए। कहते हैं कि इन्हें घर लाने से व्यक्ति को पैसों से जुड़ी परिशानी का सामना करना पड़ सकता है। की दूध को चंद्र, ग्रह का प्रतीक माना जाता है। सूर्य ढलने के बाद किसी को दूध देने से घर में आर्थिक परेशानिया आ सकती है। साथ ही घर में नकारात्मक उर्जा का वास हो सकता है, जिससे घर में अशान्ति बनी रहती है। नमबर छे, रसोई घर का सामान रसोई घर में प्रयोग में लाई जाने वाले सामान को भी दिपावली वाले दिन किसी को नहीं देना चाहिए। इस दिन चकला बेलन और तवा को भी किसी दूसरे को नहीं देना चाहिए। मान्यता है कि इन तीनों चीजों को किसी दूसरे व्यक्ति को देने से आपके घर की लक्षमी उसी व्यक्ति के साथ चली जाती है। नमबर साथ जूते चप्पल दोस्तो जूते चप्पल को भी दिवाली पर उभार में देना अशुभ माना जाता है। नमबर आठ नमक दिवाली के दिन नमक का दान बिलकुल भी नहीं करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार खाली बरतन देने से घर में दरिद्रता का वास होता है। अगर आप बरतन उभार में दे रहे हैं तो उसमें कुछ मिठाई या अनाज भर कर दें जिससे समरिधी का प्रतीक बना रहे और आपको इसका फल भी मिल सके। नमबर दस चमडे से बनी वस्तुएं चमडे से बनी वस्तुएं जैसे जूते, बेल्ट या बैग आधी को दिपावली पर उफार के रूप में देना अशुभ माना गया है। चमडा मास से प्राप्थ होता है और इस प्रकार की वस्तुएं नकारात्मक उर्जा का प्रतीक मानी, जाती हैं यह उफार घर में शान्ती और सौभाग्य में बाधा उत्पन कर सकते हैं। नमबर ग्यारा ज़ाडू दिपावली पर सफाई करने वाले सामान जैसे ज़ाडू या फिर अन्य कोई दूसरे सफाई करने के उपकरण उफार में नहीं देना। चाहिए दिवाली पर ज़ाडू किसी दूसरे व्यक्ती को देना घर की सम्रिध्धी और सुख को हटाने का संकेत देता है। ऐसा माना जाता है कि इससे घर से बरकत का अंठ हो सकता है। नमबर बारह ताजमहल की आकरिती। बहुत से लोग दिवाली उपHOर में ताजमहल की आकरिती दे देते हैं, लेकिन ताजमहल की आकरिती उपहर स्वरूप देना शुभ नहीं माना जाता है। क्योंकि ताजमहल एक मकबरा ही है, इसलिए हमें इस तरह का कोई भी वस्तु दीपावली पर उफार स्वरूप। नहीं देना चाहिए अन्यथा आपको शुब परिणाम की जगह अशुब परिणाम देखने को मिल सकते हैं। नंबर तेरह नकली फूल या सजावती पौधे दीपावली पर नकली फूलों या पौधों का उफार देना अशुब माना गया है। दिन तेल और घी का दान करने से बचना चाहिए। इस दिन आग को बढ़ावा देने वाली चीजों का लेंदेन करना अशुब माना गया है। नमबर पंदरा लोहे की चीजें। लोहे की चीजें दुरभाग्य और विपत्ती को आकरशित करती हैं। लोहे को शनी की धातु मान जाता है इसके साथ ही लोहे का संबंध राहु से भी माना जाता है। ऐसे में दिवाली के दिन लोहा या लोहे से बनी चीजों का भी दान नहीं करना चाहिए। नमबर सोलह तूटी हुई चीजें। तूटी हुई चीजें असफलता और दुरभाग्य को आकरशित करती हैं। ऐसे में दिवाली के दिन तूटी और चटकी हुई चीजों का भी दान न करना चाहिए। अगर आपके घर में तूटी फूटी या फिर कोई पुरानी चीज है तो दिवाली पर उसे घर से बाहर निकाल दे यह चीज नकारात्मक उर्जा को आकरशित करती है। नंबर सत्रह सोना चांदी के सिक्के धार्मिक द्रिष्टिकों से सोने और चांदी के सिक्कों को उपहार में देना भी गलत माना जाता है। विशेशकर जब उन पर देवी लक्ष्मी या भगवान गनेश की आकरती हो। ऐसा करने से घर की संपत्ती और बरकत को दूसरों के साथ बांटने का संकेत मिलता है। इसलिए दिवाली पर ऐसे उपहारों से परहेस करना चाहिए ताकि आपके घर की सुख समरिधी बनी रहे। आजकल बहुत से ऐसे शोपीस हैं जो नुकीली होती हैं। वहीं कई बार लोग मजाक में भी एक दूसरे को डोट, चाकू कैची या फिर कोई अन्य चीज गिफ्ट में दे देते हैं। आप भी अगर अपने किसी प्रियजन को गिफ्ट करना चाहते हैं, तो उन्हें नुकी को भी भगवान की मूर्ती या तस्वीर दिवाली गिफ्ट में नहीं देनी चाहिए। हमें याद रखना चाहिए कि भगवान सेवा करने के लिए होते हैं, किसी को उभार में देने के लिए नहीं। वास्तु, शास्त्र के अनुसार किसी वस्तु की तरह भगवान की मूर्त को उपहार में नहीं दिया जा सकता है। अन्यथा आपसे माता लक्ष्मी और भगवान श्री गनेश आपसे नाराज हो सकते हैं और आपको कठिन समस्याओं का सामना करना पड़ सकता। है नमबर 20 काले कपड़े। दिवाली पर अपने प्रियजन को गिफ्ट में काले कपड़े नहीं देने चाहिए। वास्तु शास्त्र के अनुसार काले रंग को अंधकार से जोड़ कर देखा जाता है और माना जाता है जबकि दिवाली प्रकाश का पर्व है। इसलिए दिवा पर किसी को भी काले रंग के कपड़े गिफ्ट न करें। इसका असर आपके जीवन पर नकारात्मक पड़ सकता है और आपको शुब परिनाम की जगह अशुब परिनाम देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जयमा लक्ष्मी जरूर लिखें। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। जय श्री कृष्णा दोस्तों।